मनोकामना पूरी होने के संकेत। मनोकामना पूरी होने के संकेत कैसे मिलते हैं? आपको कुछ साधारण संकेत के बारे में जानकारी होनी चाहिए, जिसे देखकर आप अपने रोज़मर्रा के जीवन में होने वाले सहयोग से ही इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मनोकामना पूरी होने वाली है या नहीं। इसी समस्या का निराकरण करते हुए आपके समक्ष कुछ तरीके प्रस्तुत किए जा रहे हैं, जिन्हें समझने के बाद आप अपने मनोकामना को पूरा होने के संकेत को देख पाएंगे। मंदिर से आते या मंदिर जाते वक्त आपको लाल वस्त्र में श्रृंगार की हुई कोई स्त्री दिखे तो समझ जाए कि प्रकृति आपके मनोकामना के पूरे होने की संकेत दे रही है। ये एक अच्छा संकेत होता है, मगर उस स्त्री से किसी भी तरह का टोटा टोकी ना करें। आप अगर इस तरह का संकेत देखते हैं तो केवल इसे देखकर अपने मन में रखिए और आगे बढ़ जाइए। रास्ते में चलते वक्त आपको सांप की जोड़ी दिखती है तो इसे भी बहुत शुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपकी मनोकामना पूर्ण होने वाली है। आमतौर पर सांप की जोड़ी देखना बहुत ही संयोग की बात होती है। हर कोई रास्ते पर सांप की जोड़ी को नहीं देख पाता। अगर आपने ऐसा देखा है तो प्रकृति आपको भगवान के रूप में संकेत दे रही है कि आपके जीवन में जो सबसे बड़ी मनोकामना थी वह जल्द ही पूरी होने वाली है। सुबह किसी काम से घर से निकलते ही सामने सफ़ेद गाय का दर्शन होना बहुत ही शुभ माना जाता है। सफ़ेद गाय का सुबह सुबह दर्शन आपके मनोकामना की सफलता की ओर संकेत देता है। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में मंदिर में कोई प्रार्थना करते हैं तो इसे भी बहुत शुभ माना जाता है। अगर सुबह सुबह चार से पाँच बजे के बीच आप मंदिर में अपने मनोकामना को याद करते हैं तो आपकी मनोकामना जल्दी पूर्ण होती है। शास्त्रों के अनुसार अचानक घर में सफ़ेद बिल्ली का आ जाना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आप घर में अपना कोई कार्य कर रहे हैं और अचानक से सफ़ेद बिल्ली आपके घर में आ जाएगा और आपकी नज़र पड़ती हुई चली जाए तो शास्त्रों के अनुसार उसे बहुत ही शुभ माना गया है। आने वाले समय में आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होने वाली है, ये इस बात का संकेत है। अगर आप अपनी मनोकामना के अनुसार कार्य करने जा रहे हैं और उस वक्त आपको बंदर का झुंड दिख जाता है तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। अपनी मनोकामना की क्रिया करते वक्त बंदर का झुंड भगवान का आशीर्वाद होता है, जो आपकी मनोकामना को तुरंत पूरा करेगा। सुबह सुबह काला कुत्ता अगर आप पर भौंके तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। हिंदू धर्म के शास्त्रों के मुताबिक काला कुत्ता का सुबह सुबह आप पर भौंकना आपकी मनोकामना के पूर्ण होने की ओर संकेत करता है। ऐसी परिस्थितियों में आपको घर जाकर भगवान शिव की पूजा करनी है और उस काले कुत्ते को रोटी भी जरूर खिलाना है। सपने में दौड़ते हुए घोड़े को देखना आपके मनोकामना को पूर्ण करने की ओर संकेत करता है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक सफ़ेद घोड़े कामयाबी की निशानी होते हैं। अगर आप अगर आप सपने में घोड़े के झुंड को देखते हैं या फिर दौड़ते हुए सात घोड़े को देखते हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। व्यापार, व्यवसाय, नौकरी के क्षेत्र में आपकी तरक्की होने वाली है, इसलिए प्रकृति ने आपको ये संकेत दिया है। हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।